नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त विजय विद्रोही। तो अगर किसान आंदोलन लंबा चला और उग्र हुआ तो राजस्थान में इसका कितना असर पड़ेगा? राजस्थान की 25 लोकसभा सीटों में से कितनी सीटें इसके प्रभाव में आएंगी? और क्या Sachin Pilot हमें एक नए किसान के नेता के रूप में उभरते हुए नजर आएंगे? उनके पिता राजेश पायलट तो किसान नेता कहलवाया ही करते थे। तो कुल मिलाकर इस बात की विवेचना करने की कोशिश करते हैं। किसान नेता राजेश पायलट के बेटे Sachin Pilot जब अशोक गहलोत की सरकार के समय अपनी नाराजगी व्यक्त कर रहे थे तो किसान बेल्ट में बहुत घूम रहे थे। गंगानगर हो चाहे शेखावटी का इलाका हो, यहाँ वो बहुत जा रहे थे और किसानों का भारी समर्थन भी उन्हें मिल रहा था। और अब लोग कह रहे हैं कि जब किसान संकट में है, पंजाब का किसान धरना प्रदर्शन कर रहा है, एमएसपी की लीगल गारंटी की मांग कर रहा है, तो ऐसे में Sachin Pilot की एक किसान नेता के रूप में क्या नया अवतार होगा, नई छवि क्या होगी, इसकी लोग विवेचना करने की कोशिश कर रहे हैं। अंदर खाने माना जा रहा है कि कांग्रेस का जो किसान विंग है वो विरोध प्रदर्शन की तैयारी में लगा है, ट्रैक्टर तैयार किए जा रहे हैं। जब भी हरा सिग्नल मिलेगा, हरी झंडी मिलेगी, दिल्ली कूच कर जाएंगे। पिछली बार जब किसानों ने धरना दिया था तो शाहजहांपुर बॉर्डर पर किसानों ने अपना पड़ाव डाला था, तब आरएलपी के हनुमान बेनीवाल भी शामिल हुए थे और उसके बाद किसानों के तीन कानून के मुद्दे पर उन्हें काला कानून बताते हुए उन्होंने एनडीए से अपना पल्ला झाड़ लिया था। तो इस बार क्या होगा? माना जा रहा है कि सीधे सीधे गंगानगर हनुमानगढ़ की जो लोकसभा सीट है उस पर तो सीधा सीधा फर्क पड़ेगा। ये सीट बीजेपी के लिहाज से भी सी श्रेणी की सीट, सीट है, यानी थोड़ी मुश्किल सीट मानी जा रही है। उपचुनाव भी बीजेपी ने यहाँ हारा था और कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव में भी यहाँ ठीक ठाक प्रदर्शन किया था। और वहाँ के किसान तो लंबे समय से लामबंद हो रहे हैं। पंजाब का इलाका उनके से छूता है और पता भी नहीं लगता उस इलाके में जाओ कि कब गंगानगर हनुमानगढ़ खत्म हो जाता है और कब पंजाब शुरू हो जाता है। तो वो किसान वैसे ही उद्वेलित हैं और अगर किसान आंदोलन उग्र हुआ तो वो सीट क्या बीजेपी के लिए खतरे में पड़ जाएगी? किसान मतलब जाट मोटे तौर पर माना जाता है, उस हिसाब से देखा जाए तो शेखावटी बेल्ट की तीन सीटें हो गई, बाड़मेर हो गया और फिर बीकानेर की सीट हो गई, यहाँ तक कि अजमेर में भी, भीलवाड़ा में भी, नागौर में भी, पाली में भी, कुल मिलाकर आठ से दस सीटें हैं जो जाट बहुल सीटें कहलाती हैं और उन पर किसान आंदोलन क्या क्या फर्क पड़ेगा ये देखना दिलचस्प रहेगा। भीलवाड़ा में जो बिजोलिया का एक किसान मूवमेंट अंग्रेजों के समय में हुआ था, ये इस बिजोलिया किसान मूवमेंट की भी तुलना करीब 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 उस समय के जो लौह पुरुष थे सरदार पटेल, उनका जो आंदोलन हुआ था गुजरात में, उस खेड़ा का आंदोलन, किसान का आंदोलन, जिससे महात्मा गांधी बहुत प्रभावित हुए थे, उससे तुलना भी की जाती है। और वैसे भी कम्युनिस्ट पार्टियों का शेखावटी के सीकर बेल्ट में अच्छा होल्ड है और वो भी किसान आंदोलन से लंबे समय से जुड़ी रही हैं पार्टियाँ। डब्ल्यूटीओ के खिलाफ अलग जागरण जगाने में इनकी बड़ी भूमिका रही थी और वसुंधरा राजे के शासन में तो कम्युनिस्टों ने ही विरोध प्रदर्शन करके वसुंधरा को किसानों की एक आध मांग मानने के लिए मजबूर कर दिया था, जबकि पॉलिटिकली उनकी ताकत इतनी नहीं थी, लेकिन मास मूवमेंट था, जनता जुड़ गई थी, महिलाएँ जुट गई जुट गई थी, बच्चे जुट गए थे, पुरुष जुट गए थे, तो एक भरा भारी एक इन्वॉल्वमेंट हो गया था। क्या कांग्रेस इस तरह का इन्वॉल्वमेंट पैदा कर पाएगी? इसके लिए अच्छे नेताओं की जरूरत पड़ेगी और Sachin Pilot की भूमिका पर सब गौर फरमा रहे हैं। सबको लग रहा है कि Sachin Pilot इसमें एक बड़ी भूमिका निभा सकते हैं। एक वैसे हर साल Sachin Pilot किसान लंच देते हैं, दिल्ली में भी देते हैं, जयपुर में भी देते हैं। इस बार अभी तक किसान लंच दिया नहीं है उन्होंने, तो ऐसा लग रहा है कि शायद अगले हफ्ते किसान लंच भी हो और इस बहाने एक किसान नेता के रूप में Sachin Pilot एक अलग भूमिका में नजर आए, इस बात की संभावना से भी इनकार नहीं किया जा रहा। देखिए, एमएसपी को लीगल गारंटी की बात हो, उसमें राजस्थान का किसान उद्वेलित है। इसके अलावा स्वामीनाथन कमीशन की सिफारिश के अनुसार comprehensive cost C two plus fifty percent, वो मांग राजस्थान का किसान भी लंबे समय से करता रहा है। और तीसरी सबसे बड़ी बात है कि अभी जो भारत सरकार के तीन मंत्रियों ने पंजाब के किसान यूनियनों के साथ बैठकर बात की, जिसमें दाल की तीन किस्में थी और इसके अलावा मक्का था, इसको लेकर कहा कि पाँच साल तक एमएसपी पर खरीदेंगे। कपास भी था उसमें, तो नरमा कपास भी गंगानगर, श्रीनगर और हनुमानगढ़ में बहुत पैदा होती है। और सरसों का तेल, सरसों बहुत होता है हिंदुस्तान में, जितनी सरसों होती है उसकी चालीस प्रतिशत राजस्थान में होती है। तब पंजाब के किसानों ने कहा था कि सरसों भी सरकार एमएसपी पर पाँच साल के लिए खरीदे, ये वादा सरकार को करना चाहिए। तो ठीक ठाक संख्या में राजस्थान का सरसों उगाने वाला किसान भी इस आंदोलन से प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होता दिखाई दे रहा है। जहां तक भजनलाल सरकार की बात है तो उन्होंने अपने चुनावी घोषणा पत्र में कहा था कि वो सत्ता में आए तो किसानों की जो सम्मान निधि है वो छह हजार से बढ़ाकर बारह हजार कर देंगे।
6000 से बढ़ाकर 8000 की दी। कहा किस्तों में करेंगे, लेकिन संकल्प पत्र में तो कोई किस्त नाम की चीज़ नहीं थी। तो इससे भी लोग के लेकर थोड़ा किसानों में नाराज़गी है। हालाँकि 2000 यूनिट जो बिजली मुफ्त मिल रही है और तमाम जो दूसरी सुविधाएँ मिल रही थी उसको लेकर किसानों के हकों में कोई कटौती नहीं की गई है और उल्टा बजट के अंदर भी किसान क्रेडिट कार्ड की तर्ज पर एक गोपाल क्रेडिट कार्ड की भी बात कही गई है। लेकिन मूल रूप से राजस्थान का किसान अपने आप को थोड़ा सा ठगा हुआ तो महसूस कर ही रहा है, चाहे केंद्र सरकार की नीतियां हो चाहे राज्य सरकार की नीतियां हो। तो ऐसे में चुनाव से ठीक पहले किसानों को भी मौका मिलेगा अपने विरोध प्रदर्शन को सामने रखने का। और किसान भी जानता है कि बच्चा जब तक रोता नहीं है माँ दूध नहीं पिलाती। दूसरा, जब लोहा गर्म हो तो चोट कर देनी चाहिए, हथौड़ा मार देना चाहिए। तो लोकसभा चुनाव में आचार संहिता जारी होने से पहले सरकार पर, मोदी सरकार पर, भजनलाल सरकार पर दबाव डालने का एकमात्र विकल्प राजस्थान के किसानों के पास यही है कि इस आंदोलन में वो बढ़ चढ़कर भाग लें। अभी जैसा मैंने आपको कहा, सूत्रों के अनुसार हरी झंडी का इंतजार किया जा रहा है और अगर भारत सरकार से किसानों की बातचीत अंतिम रूप से टूट जाती है, जिसके लिए किसानों ने आज रात तक क्या या कल सुबह तक का वक्त दिया है और दिल्ली कूच कल किसान करते हैं और इस बीच कोई नया प्रपोजल नहीं आता है, और तो राजस्थान के किसान भी दिल्ली कूच कर सकते हैं। इस बात की संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता। अशोक गहलोत की सरकार थी तो शाहजहांपुर बॉर्डर पर उनको आराम से तंबू वंबू गाड़ने दिए गए थे, टेंट लगाने दिए दिए गए थे। इस बार ऐसा स्वागत शाहजहांपुर बॉर्डर पर भजनलाल सरकार राजस्थान के किसानों का करेगी ऐसा लगता नहीं है। लेकिन किसान भी एक खुद मुख्तार कौम है, मार्शल कौम है, सिखों की मार्शल कौम है, जाटों की मार्शल कौम है, इनसे भिड़ना भी आसान काम नहीं होगा। शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।